Hello friends, welcome to Shauryan academics. चलिए अब हम लोग हिंदी व्याकरण में उपसर्ग क्या है इसको जानेंगे। तो संस्कृत में कुल 22 उपसर्ग हैं। आगे समझेंगे इस 22 उपसर्ग का किस प्रकार से प्रयोग करके शब्द बनाए जाते हैं। चलिए अपने चैप्टर को शुरू करेंगे। किसी भी भाषा के शब्द भंडार को बढ़ाने के लिए कुछ उपाय काम में लाए जाते हैं। इन उपायों को हम शब्द रचना की विभिन्न पद्धतियां कह सकते हैं। ठीक है, उपसर्ग भी हमारा व्युत्पत्ति पद्धति के अंतर्गत आता है। तो अब जानेंगे कि व्युत्पत्ति पद्धति क्या होता है। तो मूल शब्द में उपसर्ग जो हमारा है पूर्व प्रत्यय, अंतःसर्ग और प्रत्यय जोड़कर शब्द निर्माण करना व्युत्पत्ति पद्धति कहलाती है। इसको उदाहरण से समझेंगे कि जैसे कि उपसर्ग हमारा नी है, ठीक है, और मूल शब्द हो गया डर, तो दोनों मिलके क्या हो गया, निडर, है ना। इसी प्रकार मूल शब्द है पीला, ठीक है, और प्रत्यय है पन, तो दोनों मिलके क्या हो गया, पीलापन। तो क्या हुआ उपसर्ग कि उपसर्ग वे शब्दांश हैं जिसका अपना स्वतंत्र अर्थ नहीं होता है, पर जब वे किसी अन्य शब्द से पहले जोड़ दिए जाते हैं तो उन शब्द के मूल अर्थ में कुछ विशेषता ला देते हैं या उसके अर्थ को नितांत बदल देते हैं, तो वो हमारा उपसर्ग कहलाता है। उपसर्ग लगने से अर्थ परिवर्तन मुख्यतः दो रूपों में होता है। पहला क्या है कि उपसर्ग के लगने से अर्थ में विशेषता उत्पन्न हो जाती है। जैसे कि ज्ञान है, उसमें वी लग गया तो क्या हो गया, विज्ञान बन गया। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि अर्थ का की विशेषता बतला रहा है। फिर क्या है कि अर्थ, दूसरा क्या है कि अर्थ पूरी तरह से बदल जाता है। जैसे कि ज्ञान है, उसमें अ लग गया तो क्या हो गया, अज्ञान हो गया, ज्ञान से अज्ञान, है ना। तो इसका अर्थ पूरा पूरी तरह से यहाँ पे बदल चुका है। तो हिंदी के उपसर्ग को संस्कृत, हिंदी एवं विदेशी भाषाओं की वर्गों में विभाजित किया जा सकता है, जिन्हें क्रमशः तत्सम, तद्भव एवं विदेशी उपसर्ग भी कहा जाता है। अब आगे जानेंगे कि संस्कृत के उपसर्ग कौन-कौन हैं। तो इस वर्ग में संस्कृत के केवल वही उपसर्ग सम्मिलित किए जा सकते हैं जिसका प्रयोग हिंदी में बहुत ही आम होता है। जैसे देखिए उपसर्ग क्या है, अति, ठीक है, उसका अर्थ क्या हुआ, अधिक, पर। उदाहरण देखेंगे इसका तो क्या होता है, अतिवृष्टि, अत्याचार, अति जोर आ जोर चार, अत्याचार बोलते हैं, है ना। अत्यंत, अतिशय, अतिमानव, अत्याधुनिक। यहाँ पे क्या हो रहा है, अति जुड़ रहा है सब में, तो अति जुड़ने से अति हमारा उपसर्ग है और यहाँ पे शब्द में परिवर्तन हो रहा है। यहाँ कई सारे उदाहरण दिए गए हैं, आप सभी देख सकते हैं।
चलिए आगे जानेंगे कि तत्सम उपसर्ग से किस तरह से शब्द बनाए जाते हैं। तो इसमें उपसर्ग क्या है? अधि है, जिसका अर्थ होता है ऊपर। तो इसमें देखेंगे कि कैसे शब्द बना हुआ है। तो अधि अ है, अधि है लगा हुआ है, तो अधि से क्या हो गया? अधिक, ठीक है। अध्यक्ष, जैसे अधि जोड़ अक्ष, अध्यक्ष, ये जो क्वेश्चन है अध्यक्ष, ये यूपीपीसीएस में 99 में पूछा गया था, ठीक है। फिर है अध्यादेश, अधिराज, अधिपति, अधिनियम, कई सारे यहाँ पे उदाहरण दिए गए हैं, देख सकते हैं। फिर क्या है उपसर्ग हमारा? अनु, जिसका अर्थ होता है पीछे या समान, जैसे अनुच्छेद, अनुरूप, अनुगामी, अनुशासन, ठीक है। फिर है उपसर्ग हमारा अप, जिसका अर्थ होता है बुरा या विपरीत, जैसे अपवाद, अपकार, अपशगुन, अपमान, अपयश, अपकरण, आकृति इत्यादि। फिर है हमारा उपसर्ग अपि, जिसका अर्थ होता है भी, जैसे अपितु, अपिधान, अपिधान का अर्थ होता है ढक्कन। फिर है अपिहित, जिसका अर्थ होता है ढका हुआ, ठीक है। फिर है हमारा उपसर्ग अभि, जिसका अर्थ होता है सामने, पास या विशेष, जैसे अभिमुख, है ना, अभिशासन, अभिवादन, अभ्यागत। अभ्यागत में कहाँ उपसर्ग लगा हुआ देखिए, अभि जोड़ आ जोड़ गत, अभी लगा हुआ यहाँ पे, है ना, तो हो गया अभ्यागत। फिर है अभिलाषा, अभिषेक, अभिभूत इत्यादि, इसके कई सारे उदाहरण दिए गए हैं। फिर हमारा उपसर्ग है अव, जिसका अर्थ होता है नीचा या बुरा ही, जैसे अवनति, अवतीर्ण, अवगुण, अवतार इत्यादि। आगे तत्सम उपसर्ग है आ, जिसका अर्थ होता है तक, अपनी तरफ या अपनी ओर से या इधर से, ठीक है। देखिए कैसे शब्द बना हुआ है, आजन्म, आमरण, आक्रमण, ठीक है। फिर है आगमन, आकार, आचार, आरंभ, आचरण, आतप, आकांक्षा, आकर्षण इत्यादि बहुत सारे इसके यहाँ पे उदाहरण दिए गए हैं। फिर क्या है उपसर्ग हमारा? उद, जिसका अर्थ होता है ऊपर या श्रेष्ठ, ठीक है। उद है तो उन्नति, है ना। उद पे यहाँ पे ध्यान दीजिएगा एक चीज कि संस्कृत के मूल ग्रंथों जो है अष्टाध्यायी, उसमें क्या बोला गया है कि उद हमारा उपसर्ग है, उत नहीं, ठीक है। उत तो उद का संधि रूप कहलाता है, ठीक है। तो क्या बना इससे? उन्नति, उद्घाटन, उत्कृष्ट, है ना, उत-, उत्कंठा, उल्लेख, उल्लास इत्यादि बहुत सारे यहाँ पे उदाहरण हैं। फिर हमारा उपसर्ग है दूर, जिसका अर्थ होता है कठिन, बुरा या विपरीत। जैसे देखिए दुर्लभ, र में यहाँ पे हलंत है, ध्यान दीजिएगा जहाँ जहाँ हलंत है वो वहाँ पे आधा हो गया है शब्द, है ना। दुर्लभ, दुराचार, दुराशा, ठीक है, दुर्गम, तो यहाँ पे र हलंत यहाँ पे रेफ हो गया है जहाँ, ठीक है। दुर्योधन, दुरात्मा, ये हमारा हो गया तत्सम उपसर्ग के उदाहरण है ये हमारे।
आगे उपसर्ग है दुस, जिसका अर्थ होता है कठिन, बुरा या विपरीत। तो चलिए इसके उदाहरण देखेंगे। उदाहरण क्या है कि दुष्चरित्र, है ना, तो यहाँ पे तालव्य श क्या है, आधा है, श का आधा यहाँ पे उच्चारण हो रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका संधि विच्छेद, दुस जोड़ चरित्र, यहाँ पे स में हलंत लग जाएगा। फिर है दुस्शासन, तो उसका भी यही होगा, दुस जोड़ शासन, दुस्शील तो दुस जोड़ शील, दुस्शील, है ना, तो ये इसके उदाहरण है। फिर है नी उपसर्ग हमारा, इसका अर्थ होता है बड़ा, विशेष। तो इसका क्या हुआ कि निषेधात्मक, निर्गुण, निष्ठा, निरोध, निबंध इत्यादि। आगे उपसर्ग है निर, र में हलंत है, ध्यान दीजिएगा। फिर इसका क्या अर्थ हुआ, बड़ा या विशेष। जहाँ पे हलंत वाला शब्द आएगा तो वहाँ पे यहाँ ध्यान दीजिएगा कि उसमें क्या होता है, हलंत वाला शब्द में वहाँ आगे जाकर के जब शब्द बनता है वो, तो वहाँ पे शब्द में क्या हो जाता है, रेफ हो जाता है, ठीक है। जहाँ पे रेफ लगा हो और तब उसका आप संधि विच्छेद कीजिएगा तो वहाँ पे हलंत लगाइएगा जरूर से, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, निर्मित, है ना, तो क्या होगा निर्मित का संधि विच्छेद, निर्जोर मिति, तो निर र, र में हलंत होगा, है ना, जोर मिति तो निर्मित। फिर है निर्वाचन, निर्जोर वाचन, र में हलंत हो जाएगा। फिर है निर्विरोध, तो निर र में हलंत, जोर विरोध, निर्विरोध, है ना। तो यहाँ पे जहाँ पे र हलंत होगा वहाँ पे आगे जाके रेफ हो जाएगा। तो ये हमारा हो गया निर उपसर्ग। अब आगे जानेंगे परि उपसर्ग, जिसका अर्थ होता है चारों ओर पास। तो इसके उदाहरण देखेंगे, कौन कौन से उदाहरण है। जैसे देखिए परिक्रमा, है ना, परिवार, परिवर्तन, परिकल्पना, है ना, परिजन, परिधान, परितोष, कई सारे यहाँ पे उदाहरण हैं, देख सकते हैं आप लोग। आगे है प्र उपसर्ग, जिसका अर्थ होता है आगे, अधिक या विशिष्ट। चलिए देखेंगे इससे कौन कौन से शब्द बने हुए हैं। जैसे प्रबंध, प्रमेय, प्रगति, प्रचुर, प्रसिद्ध, प्रपंच, प्रताप, प्रखर इत्यादि बहुत सारे शब्द हैं। फिर है प्रति। प्रति से कौन कौन से शब्द बने हैं? प्रति हमारा उपसर्ग है, इसे देखेंगे तो प्रति का अर्थ हुआ विपरीत, है ना। तो प्रति से बने हुए शब्द जो है वह है प्रतिवादी, प्रतीक्षा, प्रतिध्वनि, प्रतिदिन, प्रतिरूप, प्रतिघात, प्रत्येक, प्रतिषेध, प्रतिष्ठित। फिर है वी. वी उपसर्ग से कौन कौन से शब्द बने हैं? वी का अर्थ हुआ विशेष या प्रभाव, जैसे विदेश, विज्ञान, विख्यात, विपक्ष, विकार। तो यहाँ पे ये बहुत सारे शब्द मेंशन किए गए हैं जिससे आप लोगों को एग्जाम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आप लोग इस वीडियो को एक बार दो बार अच्छे से देख लेते हैं और सुन लेते हैं तो एग्जाम में इसी से क्वेश्चन आएंगे। जितने सारे शब्द यहाँ दिए गए हैं इसी से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो इसको बहुत ही ध्यान से देखिए। चलिए आगे और जानेंगे।
चलिए अब जानेंगे सम उपसर्ग। यहाँ पे माँ में हलंत है तो हलंत क्या हो जाता है? जब हलंत होता है या तो रेफ होता है, यहाँ पे अनुस्वार बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है? रेफ हो रहा है। तो जैसे सम का अर्थ हुआ अच्छी तरह, शुद्ध, पूर्ण या साथ। जैसे देखिए इस शब्द बने में संपूर्ण, संबंध, संतोष, संगीत, सम्मान, संचार, समर्थ, समर्पण, है ना। ये हमारा सम जो उपसर्ग है उससे बने हुए शब्द हैं। फिर है सु उपसर्ग। तो सु उपसर्ग जो है ये हमारा तद्भव उपसर्ग कहलाता है, ठीक है, जिसका अर्थ होता है अच्छा, सरल या विषय। जैसे सुपुत्र, सुकर्म, सुमार्ग, है ना, सुशिक्षित, स्वच्छ, स्वल्प, सुपरिचित इत्यादि इसके उदाहरण हैं। चलिए अब जानेंगे कि उपसर्ग की तरह प्रयुक्त अव्यय कौन-कौन से होते हैं। तो संस्कृत में कुछ अव्यय शब्द ऐसे हैं जो शब्द के प्रारंभ में जुड़कर समस्त पद बनाते हुए शब्द का अर्थ परिवर्तित कर देते हैं। आइए इसको उदाहरण से समझेंगे कि जैसे यहाँ पे दिया हुआ है उपसर्ग अ है, जिसका अर्थ हुआ नहीं या अभाव। तो इससे क्या शब्द बना? आदि, अनादि, अपरिचित, अप्रत्याशित, अमर्त्य, अस्थिर इत्यादि। फिर है अन। अन में यहाँ पे न हलंत है, जिसका अर्थ हुआ अभाव या रहित। तो इससे क्या शब्द बना? अनादि, अनंत, अनेक, अनुचित, अनायास, ठीक है। फिर है अध, ध पे यहाँ पे विसर्ग दिया हुआ है, अध, इसका अर्थ हुआ नीचे, जैसे अध्यापन, है ना, अधोमुख, अधोवस्त्र इत्यादि। फिर है अंतर, र में हलंत है, जिसका अर्थ हुआ भीतर या मध्य। जैसे यहाँ पे र हलंत है तो यहाँ पे क्या हो गया? विसर्ग हो जा रहा है, है ना, अंतःपुर, ठीक है, अं-, अंतःकरण, अंतर्यामी, र रेफ हो गया, अंतर्गत, है ना, ठीक है। फिर है अंतर, अंतर हमारा इसमें यहाँ पे र में हलंत नहीं है, ठीक है, ये हमारा अंतर उपसर्ग हो गया, इसका अर्थ हुआ के बीच में, जैसे अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्जातीय, है ना। ध्यान दीजिएगा, जब एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो ध्यान दीजिएगा इसमें कि कहाँ विसर्ग लगा हुआ है, कहाँ पे रेफ है, ठीक है। जहाँ विसर्ग और रेफ होगा वहाँ पे वहाँ हमेशा हलंत लगा रहेगा, ठीक है। जहाँ पे यहाँ पे क्या हो रहा है, अंतर यहाँ दो जगह है, अंतर में यहाँ पे एक में हलंत नहीं है, तो अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्जातीय, ये इसका उदाहरण है। फिर है अमा, जिसका अर्थ होता है पास, जैसे अमात्य, अमावस्या इत्यादि। आगे है उपसर्ग हमारा अलम, माँ में हलंत है, जिसका अर्थ हुआ सजा हुआ, तो क्या होगा, इसका शब्द क्या बनेगा? अलंकार, अलंकृत, है ना, अलंकृति, अलंकरण इत्यादि। फिर है आविह, जिसका अर्थ होता है प्रकट रूप में, जैसे आविष्कार, आवि है, व में यहाँ पे विसर्ग है तो यहाँ पे क्या हो गया, आविष्कार, आधा श हो गया, है ना, आविष्कृत, आविर्भाव, आविर्भूत इत्यादि। फिर है का, जिसका अर्थ होता है नीच या बुरा, जैसे का पुरुष, कातर, कापथ, काजल इत्यादि। फिर है कु, जिसका अर्थ होता है बुरा, जैसे कुपुत्र, कुकर्म, कुरूप, कुपात्र, कुशल, कुमति इत्यादि, है ना। फिर है चिर उपसर्ग, जिसका अर्थ होता है देर का या अधिक। इसमें शब्द क्या क्या बना, चिरकाल, चिरजीवी, चिरस्थाई, चिर परिचित, है ना, चिरायु, चिरंजीवी इत्यादि। फिर है उपसर्ग हमारा तिरह, है ना, इसका अर्थ होता है तुच्छ। फिर र है, यहाँ पे आधा स हो रहा है, तिरस्कार, तिरोधान, तिरोहित। फिर है ना, ना का अर्थ होता है अभाव, जैसे नपुंसक, नास्तिक, है ना, ये इसके उदाहरण है। फिर है पर, पर का अर्थ हुआ दूसरा, जैसे परोपकार, पराधीन इत्यादि। आगे उपसर्ग है परा, जिसका अर्थ होता है दूर, उल्टे या क्रम से, जैसे पराजय, पराकाष्ठा, पराक्रम, पराभव, परामर्श, परावर्तन, परास्त, ठीक है। फिर है पुनर्, यहाँ पे र पे हलंत है, इसका अर्थ है फिर, जैसे पुनर्जन्म, पुनरपि, पुनरुद्धार, ठीक है, पुनरावृत्ति, पुनर्मूल्यांकन, पुनर्विवाह, पुनर्विचार, ये इसके उदाहरण हैं। फिर है पुरः उपसर्ग, पुरः में र विसर्ग है, विसर्ग दिया हुआ है, इसका अर्थ होता है आगे या सामने, जैसे पुरस्कार, पुरोगामी, पुरोधा इत्यादि। फिर है पूर्व, पूर्व उपसर्ग में इसका अर्थ होता है पहला, जैसे पूर्व निश्चित, पूर्वाधार, पूर्व पक्ष इत्यादि। फिर है पुरा, पुरा का अर्थ होता है प्राचीन, जैसे पुरातत्व, पुरातन, पुरा पुरावशेष इत्यादि इसके उदाहरण हैं। फिर है प्राक उपसर्ग, यहाँ पे क हलंत है, जैसे पहले का, है ना, तो प्राकलन, प्रागैतिहासिक, प्रागवेदी इत्यादि इसके उदाहरण हैं। फिर है बहु, जिसका अर्थ होता है बहुत, बहुमूल्य, बहुवचन, बहुमत इत्यादि, ये सब उपसर्ग से बने हुए शब्द हैं। आगे उपसर्ग को जानेंगे तो आगे क्या है, बही। बही में ह विसर्ग दिया हुआ है, जिसका अर्थ होता है बाहर, जैसे बहिष्कार, बहिष्कृत, बहिज्ञान, बहिर्मुखी, बहिरंग इत्यादि। फिर है स, स उपसर्ग, इसका अर्थ होता है साथ, जैसे सफल, सरस्वती, सौहार्दता, सजातीय, सगुन, है ना, सादर, इस प्रकार के इसके उदाहरण हैं। फिर है सत, सत का अर्थ होता है अच्छा, यहाँ पे तो हलंत है, तो इसका क्या बनेगा शब्द, सज्जन, सद्भावना, सत्संग, सदगति, सत्कार इत्यादि। फिर है सह स और ह, स, सह उपसर्ग, जिसका अर्थ होता है साथ। इसका क्या शब्द बनेगा? सहगान, सहयात्री, सहचर, ये सब शब्द हैं सह के। फिर है साक्षात, तो हलंत है, इसका अर्थ होता है सामने, है ना, तो साक्षात्कार। फिर है सम, सम हलंत, इसका अर्थ होता है साथ, अत्यंत या समान, जैसे समादार। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, यूपीपीसीएस में यहाँ मेंशन किया गया है 98 में, ठीक है। फिर है संभाषण, समान, समाज इत्यादि। फिर है स्व उपसर्ग, जिसका अर्थ होता है अपना, इसका क्या शब्द बनेगा? स्वदेश, स्वराज्य, स्वतंत्र, स्वभाव, स्वधर्म, स्वाधीन इत्यादि। अब जानेंगे हिंदी उपसर्ग कौन-कौन से हैं। तो हिंदी ने संस्कृत के उपसर्गों में परिवर्तन करके तद्भव उपसर्गों का निर्माण किया है, इसलिए ये बहुत ही कम है। तो उदाहरण देखेंगे इसका कौन-कौन सा है, जैसे कि अ उपसर्ग है, जिसका अर्थ होता है नहीं, इसके शब्द है अजान, अलग, आकाश, अछूता, है ना। फिर है अन उपसर्ग, जिसका अर्थ होता है बिना, तो अनपढ़, अनदेखा, अनसुना, अनबन इत्यादि। फिर उपसर्ग है अध, जिसका अर्थ होता है आधा, तो इस-, इसके शब्द बने अधकचरा, अदरक, अधजला इत्यादि। फिर है उ उपसर्ग, जिसका अर्थ होता है ऊंचा या उद, जैसे उचक्का, उखाड़ना, उ-, उतावला होना, उछलना, है ना, ये हमारा हो गया उ उपसर्ग से बना हुआ शब्द। फिर है उन, उनका अर्थ होता है एक कम, तो इससे बने हुए शब्द है उनतीस, उन जोड़ तीस। ये क्वेश्चन भी यूपीपीसीएस में पूछा गया था, ठीक है। अब आगे जानेंगे कि विदेशी भाषाओं के उपसर्ग, अरबी फारसी के उपसर्ग कौन-कौन से हैं। इसमें उपसर्ग है अल, अल का क्या अर्थ हुआ? निश्चित, जैसे अलविदा, अलबेला, अलमस्त, अलबत्ता। फिर कम, कम का अर्थ होता है न्यून, जैसे हीनता बोधक, कमजोर, कमबख्त, है ना। फिर है खुश का अर्थ होता है अच्छा, खुश किस्मत, खुश मिजाज, खुशहाल, खुशनुमा इत्यादि। फिर है गैर, गैर का अर्थ होता है रहित या भिन्न, जैसे गैर जरूरी, गैर हाजिर, गैर सरकारी इत्यादि। ये हमारे अरबी और फारसी के उपसर्ग हैं।
हाय फ्रेंड्स, होप आपको हमारे एजुकेशनल वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें सो that आपको हमारे रेगुलर अपडेटेड वीडियोस हमेशा सबसे पहले मिले। किसी भी फीडबैक के लिए कमेंट बॉक्स में मैसेज जरूर पोस्ट करें। ऑल द बेस्ट आपको आने वाले Competitive Examinations के लिए। And stay tune to Shauryan Academics, free online education any time and anywhere.